अलो दोस्तों वेलकम बैक टो माई डोट चैनल आप लगवा स्वागत है मेरे चैनल में तो हम लोग आज एसी थ्योरी पढ़ने वाले हैं ठीकिया सेकंड चैप्टर है अगर आप लोग फर्स्ट चैप्टर नहीं फर्स्ट पार्ट नहीं देखे हो तो हम आप लोग देख सकत है ठीक है तो आप लोग ज्यादा से सेर्वी करना ठीक है और यहां पर अभी ऐसी त्योरी जो है वो थोड़ा लोंग है ठीक है और चैप्टर भी ज्यादा है और कोश्चन भी इसमें ज्यादा राता है और इसमें आता भी कोश्चन ज्यादा है तो आप लोग इसको अच्छा और यहां पर आप लोगा देख सकते हो बहुत सा रेजिट्रेटेंट यहां पर जॉइन हो चुके हैं यहां पर कोई भी नोटिफिकेशन या पीडिएफ आप लोगो पर वाइट कर दिया जाता है ठीक है चलिए तो हम लोग अब कोशन को स्टार्ट करते हैं और ज्यादा ज्य स्टार्ट क्या बोला किसी बी चंद पर क्वांटीटी उसको क्राइब को यह पूछा गया ग्रेंट पूछ अप्लोग कर ना पुरा जब वीडियो खत्म होके आप लोगा तमान बता देना एसे अप लोग कॉमेंट सेक्शन में वह लाइव अला में मार सकते हो लेकिन जब आट अफ कितना मारे हो हो आप लोगा सिंपल कॉमेंट चेक्शन में डाल देना ठीक है जली तो यहाँ पर आप भेलू जो होता वो सुरुत्तम होता ठीक ना तो इसका हम लोग इंशर जो होगा आप ड सोजाएका ठीक है टीक है आपको लिखिए चलिए 23 को बैसे नाउन को देखे हैं को आप देखिए के सिकर और RMS मान के अनुपाद को क्या कहा जाता तो 23 नमर का आप लोग का हो जाएगा वह आप लोग का भी एंसर हो जाएगा यानि पिक फेक्टर होता है अब कैसे होता है यह भी मैं बता देता हूं आपको ठीक है यहां पर आप लोग का एंसर जो होता है यानि पिक फेक्टर जो होता ह इंभी फिक्टर् सेटार का फार्मुलोह होता है भीैंबटा पे होता भी आरेमेंस होता है ठीक है अगर विधेर अपicio होगो पूछ बाद का पूछ लेगा तो फ्रॉम फेक्टर के आप लोग क्या दालना होगा तो फ्रॉम फेक्टर का होता है भी आर Kevbe यहाँ पार भी एब्रेज कर देना ठीक है यह अप्लोग का फ्रॉम फेक्टर को जएगा ऑठीक फेक्टर का बोलेगा तो यह इसमें बहुत ही घुरा थे हैं को सब्लोग को यह ले रहो गहाँ तो आप लोगा दिमाग ऐसी हो जाएगा तो राइट इंसर स्चिजए अप लोगा भी होगा लेकिन इसका फर्मुला इसका फर्मुला up का यह न्यूं 0 छोबेद देख लोगे चलिए 24 साइब普 देख लें यहां पर लिखा गया कि पिक गुना कॉ गुणा की यहां का यहां पर आप लोग का हो जो आप लोग का पीख होता है यहां पर जो चूँटा इसको पिग फेक्टर यह अपलिट्यूट फेक्टर ही करते हैं ठीक है अब लोग समझ रहेए ठीक है चलो हम लोग आप लोग 25 नमर कोशन को देख लेंगे 25 नमर कोशन क्या पूल लाए कि परवति आतरंग रूप alternating way from work, madh, mul, rms, कितना होता है, ये question पुछा गया, तो 25 नमर का question आप लोग का होगा, आप लोग answer देना, start को ठीक है, और ये आप लोग का जो होगा, वो आप लोग का 25 का D answer हो जाएगा, ठीक है, सद्यो आस्थाई होता है, यानि इसका formula होता है, ये भी मैं लिवग दोता हूँ, आपको ठीक है, तो देखो, यहाँ पर आप लोग को होता है, BRMS बराबर होता, BM, बटा पर route टू होता, जो ये होता है, ये अस्थाई होता है, ठीक है, तो ये सद्यो अस्थाई होता है, यह आप लोग का डी एंसर हो जागा 25 नमर कोशिंट का चलिए आप लोग नेस्ट को देख लेते हैं ठीक है और ज्यादा ज्यादा आप लोग कमेंट से हैं बताना देखते हो पूरा वीडियो आप लोग ठीक है और बहुत सारे इस्ट्विएंट देखते हैं लेकिन आप है सोचना पर अप्लोग के जो आप लोग घ्या को याद रखना होता है यह सब कोश्यमान पर का तदकालिक मान और उसत मान कहा जाता है यानि क्या कहा जाता है तत्कालिक मान और उसत मान को हम लोगों यहां पुछा किया तो 27 का जो आओगा वह आप लोग का डी एंसर हो जागा यानि ऑसत मान ही कहा जाता है ठीक है तो इंसर जो होगा वो आप लोगका यह एंसर हो जाएगा नेक्स नमर कोशन का अम लोग देख लेते हैं कि यहांप टॉज्ट आप लोग कोशन पुछ रहा है जी करिए जे करिए टरंग की एक अपरवतिए धारा एसी का सीक्स गुना कर गुना क्या होता तो सिसगुना जो होता Allah 38 नमर का आप लो का इंसर ज्योंगा एंश वो आप लोगा वान फूर रहोता यानि आप लोग च CT6 seaks का मान जो होता वह आप लोग का भी एंसर हो जाएगा अथाइस का ठीक है यह आप लोग का मान को याद रख लेना है जो आप लोग इसु का यह Une लोंगो का नुर्मीकल बने गई जैसे ठीक है और कोशन भी आप लोग बनने वाला है चलिए आप लोग नेक्स नम्र कोशिन को देख लेते हैं यहां पर वेचा किया होता है तो ड़ों का जो चरंद मान होता है ठीक है और जिसका हम लोग पिक आते हैं तो कि a एंशर हो जाएका यहीं पीक फेक्टर ही कहा जाता है ठीक है आपने सैथ आप लिए इंशर हो जाएगा राइट चलिए हम लों नेक्स देख लेंगा तिस नमर कोशन होगा अदर तरंक दिश्ट कारी यह जह तरंक कसि गुना क्या होता है तो आप लोका तीस नमर कोशन जो ठीक है यहाँ पर आप लोगा भी एंसर हो जाएगा बट जे तरंग का पुछेगा तो आप लोगा एंसर यह आप लोगा 1.41 हो जाएगा बट यहाँ पर एक और चीज़ है कि अगर आप लोगा यहाँ पर डीसी ठीक है या या आप लोगा इसक्वाइर इसक्वाइर इसक्वा आप अपलों को यहां पर अगर वेप का आ जाता ठीक है तो आप लोगो यह आप लोगो दियान रखना होगा चलो हम लोग कई एकट्रीं होने वाला है ठीक है यहां पर धियान अधिक है यहां लोका अनुपाट क्या होता पहल比較 थी पैले बीचेते 32 प्रोष्ट कर एथ यहां रहे में होता थीक है यह प्लूब को यादराे का तरिया मारं साथ सकते होते तैसने मर कोशन लेख श्रक्त्य प्रवती वीधित विभॉक के लिए रूप गुना किया होता ता और एमस्वेलू बटा पर मिन बेलू मिन बेलू को हम लोग एबरेज वेलू भी काते हैं यह एबरेज काते और इसको मिन बेलू भी का जाता यह आप लोग याद रखेंगा यह चीज़ी के एंसर ज को दीमाग में इसको याद रखना ठीक नहीं आकर याद रखत시면 ने तो नहीं पनेगा है इसको हमेशा आप लोगे एक पर चार्ट में बagना लो सामने हमेशा छीप का कि तो रोज अब लोग सोते वक्त इसको देखते रहो ठीक है पर डे देखना यानि आप लोगो पर डे देखना एक दिन नागा मत करना ठीक है तो आप लोगो ऐसे ना दिमाग में फ्यट हो जाएगा वहाँ जागा तुर्णित मार सकते हो एक्जाम में चोलो यहां नेक्स कॉश्चन नमर कॉश्चन पैटीस है ऐसी के आरेमस हम पहले भी कर चुके हैं भी कोश्चन इसको तो आप लोग आराम से मार यह पैटीस नमर का एंसर हो जाएगा ठीक है यह आप लोग का फ्रॉम फेक्टर का मान जो होता हो आरेमस और और उससत मान का मुल होता है ठीक कानूपाद होता है तो एंसर हो जाएगा यहाँ पर कानूपाद क्या होता है तो रूम करना का मतलब आप लोग का देख सकता हो यहाँ पर और अरब्स धड़ी सेवन का तो आप लोग का और मेंस मूल और रोसद मूल को ही रूप गुना का जाता है ठीक है तो आप लोग का यहiser हो और आप लोग का भी ऐनसर होने वाला है यह 30 है किलो वार्ट बट्टा पे के के भी है ठीक है इसको लिख दो तो यहां पर जो होगा इसको हम लोग है ना इसको हम लोग हम लोग एक्टी पावर करते हैं और इसको हम लोग नीची को अपेरेंट पावर करते हैं ठीक है तो यह आप लोग का अगर आप लोग को इसको यहां पर लाओगे तो यहां पर यहां पर आप लोग का के डाबलू हो जाएगा ठीक है के डाबलू हो जाएगा तो यह वला आप लोग पावर फेक्टर यहां लिख दो ना और के यहां पर यहां पर लिखे हम लोग आप लोग यहां पर आगी है ठीक है और यहां पर गुना करके हम हम लोग देख लेंगे सकती यानि पाइरेंट पावर होता है यह आप लोग को याद रखना होगा ठीक है यह आप लोग थीख यह आप लोग को मां याद रखना होगा ठीक है चलो यह अंतें पोसिफल नहीं बन again ऑ और बीडियो अच्छा लगा तो ज्यादा रहा हो और अच्छा वीडियो अच्छा बिचलागा रहा हो और आप लोग अच्छा सब्चाज त्यारी करके अपना बी एच पी सी या आप लोग जहां भी त्यारी करो उसमें सफ़ल हो आप लोग ठीक है ठेंक ये फर वाचिंग जादा जादा सेर कर दीजेगा वार्साप ग्रूप में भी जॉइन हो जाएगा ठेंक ये फर वाचिंग